Okay hello everyone welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. चलिए तो क्या पढ़ रहे थे कल हम भाई? कल हम पढ़ रहे थे एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव और एक्सरसाइज 6.2 चल रही है जिसमें हम पढ़ रहे थे इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग। चलिए मैंने आपको बताया था कि बच्चों ट्रिग्नोमेट्री वाले क्वेश्चन आपको इसमें थोड़ा सा परेशान करते हैं, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री वाले क्वेश्चन में आपको थोड़ी सी एलेवेंथ क्लास के फॉर्मूले अप्रोच वगैरह लगानी पड़ती है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन अपना एनसीईआरटी का एक बढ़िया सा क्वेश्चन है। <clears throat> आपके पास कहा गया है determine the interval for which the function f x equal to sine three x, f x equal to sine three x, okay, and x की वैल्यू दी गई है कहाँ से कहाँ, एक्स की वैल्यू दी गई है जीरो से लेके पाई बाई टू। बताना है कि ये कहाँ पर इंक्रीजिंग है और दूसरा ये कहाँ पर डिक्रीजिंग है। आपको वो इंटरवल बताना है कि कहाँ पर इंक्रीजिंग है और कहाँ पर ये डिक्रीजिंग है। तो एक चीज़ देखिए, इसका एंगल क्या है, इसका एंगल है थ्री एक्स, इसका एंगल क्या है थ्री एक्स। तो अगर एक्स जीरो से लेके पाई बाई टू तक जाएगा तो थ्री एक्स कहाँ से कहाँ तक जाएगा, थ्री एक्स जाएगा जो वो जाएगा जीरो से लेके थ्री पाई बाई टू। तो जो थ्री एक्स जाएगा वो कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो से लेके थ्री पाई बाई टू। मैंने क्या किया, मैंने थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया, ओके। अब चलिए क्या करते हैं, वही अपनी रेगुलर प्रोसेस। सबसे पहले एफ डैश एक्स लेते हैं और एफ डैश एक्स को किससे कंपेयर करते हैं, जीरो से। देखिए हमारे पास जो हमारा इंटरवल दिया गया वो दिया गया जीरो से लेके पाई बाई टू। तो मैं अपना इंटरवल बना लेता हूँ। ये मेरा इंटरवल है, एक पॉइंट है जीरो, मैंने डॉट कर दिया इस बार, स्पॉट कर दिया क्योंकि जीरो कंटेंड है, शामिल है, और पाई बाई टू भी क्या है, शामिल है। तो f dash x equal to zero करा मैंने, तो एफ सॉरी सबसे पहले जीरो नहीं करना है भाई, पहले एफ डैश एक्स निकालना है।
निकालना
तो एफ डैश एक्स क्या होगा भाई, साइन थ्री एक्स का हो जाएगा three cos three x, three cos three x, okay. Number one दे दीजिए, थ्री कॉस थ्री एक्स। अब देखिए <clears throat> आप देखिए कि f dash x equal to zero पूछिए कि भाई f dash x equal to zero तुम रेस्ट कब करते हो, क्रिटिकल पॉइंट बोलते हैं, पॉइंट ऑफ रेस्ट बोलते हैं। तो ये कहेगा f dash x equal to zero means three cos of three x equal to zero, zero के नीचे थ्री चला जाएगा, यानी cos of three x equal to कितना, जीरो।
ज़ीरो।
अब यहां से कंसेप्ट लगेगा क्लास एलेवेंथ का। क्या कंसेप्ट है? कंसेप्ट कहता है कि अगर cos of x equal to zero यानी x equal to two n plus one pi by two, ये कहता concept. X equal to two n plus one pi by two, मतलब x की वैल्यू जीरो कहाँ कहाँ पर होती है, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पर, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पर।
और मल्टी
यहाँ पर साइन है, ठीक है ना। तो <clears throat> cos थ्री एक्स की वैल्यू जीरो, तो यहाँ पे x की जगह कौन बैठा है, थ्री एक्स, ओके।
थ्री एक्स।
तो यहाँ पे चलिए कंपेयर करते हैं, अगले पेज में कंपेयर करूंगा। क्या है अपने पास, cos three x equal to zero, तो मैं लिखूंगा three x equals to two n plus one pi by two, okay.
तो हम तो x पर खेल रहे हैं तो x की वैल्यू निकाल लीजिए, x equal to three नीचे चला जाएगा, two n plus one pi by six, okay, two n plus one pi by six. चलिए आप वैल्यू रखते जाइए n की वैल्यू, और आपके पास आंसर्स आते जाएँगे। तो सबसे पहले n इक्वल टू जीरो डालिए, n इक्वल टू जीरो पे x इक्वल टू कितना आएगा, टू इंटू जीरो यानी जीरो, पाई बाई सिक्स, पहला आएगा पाई बाई सिक्स।
six
दूसरा देखिए n equal to one, n equal to one देखिए, n इक्वल टू वन पे x इक्वल टू हो गया कितना, two into one, two plus one यानी कि थ्री पाई बाई सिक्स यानी कि pi by two, pi by two. आप ध्यान से देखिए जो हमारा x का इंटरवल दिया गया वो जीरो से लेके पाई बाई टू ही दिया गया है, और ये दूसरा n इक्वल टू वन पर क्या आ गया, पाई बाई टू ही आ गया, मतलब इंटरवल हमारा खत्म हो गया, क्योंकि इंटरवल हमें कहाँ से कहाँ तक मिलेगा, जीरो से लेके कहाँ तक मिला था, पाई बाई टू तक मिला था, मिला था कि नहीं मिला था?
two
मतलब एक क्रिटिकल पॉइंट तो ये खुद ही हो गया भाई साहब, खुद ही हो गया, मतलब एंड वाला जो पॉइंट है वो खुद में क्रिटिकल पॉइंट है, और एक बीच में क्या मिल चुका है अपन को, पाई बाई सिक्स, क्या मिल चुका है, pi by six.
five six
Okay clear है?
हाँ
और एक हमें मिल चुका है पाई बाई सिक्स, यस, तो ये x का डोमेन है। ओके, तो अब हमारे पास जो इंटरवल्स बनेंगे वो क्या बनेंगे, हमारे पास जो इंटरवल मिलेंगे, इंटरवल मिलेंगे जो हमें चेक करने के लिए इंटरवल मिले हैं वो कौन सा मिला है अपने पास भाई, अपने पास एक इंटरवल मिल रहा है जीरो से लेके पाई बाई सिक्स मिला है, और दूसरा इंटरवल मिल रहा है पाई बाई सिक्स से लेकर के पाई बाई टू। क्लोज करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन में ही क्लोज दे रखा है, क्या दे रखा है, क्लोज।
क्लोज
तो पाई बाई सिक्स से लेके पाई बाई टू। अब आइए नेचर पता करते हैं कि इनमें
इसमें माइनस इन्फिनिटी सब नहीं
नहीं, ये इसमें तो आपको ऑलरेडी इंटरवल दे रखा है ना, आप इन्फिनिटी पीछे तो है माइनस इन्फिनिटी, बट आप जाएँगे नहीं क्योंकि आपको इंटरवल केवल यहीं से यहीं तक का दिया है, उसने खुद दे रखा क्वेश्चन में x belong to zero to pi by two, देखा था ना आपने, तो आपको उतना पीछे जाना ही नहीं है, आपको रिस्ट्रिक्ट कर दिया है कि इसी में रहिए आप।
हाँ
ओके, तो एक आपका बन गया जीरो से लेके पाई बाई सिक्स है, सॉरी ये पाई बाई क्या है, सिक्स है, और दूसरा है पाई बाई सिक्स से लेके क्या, पाई बाई टू। तो आइए देखते हैं अपने पास में जीरो से लेके पाई बाई सिक्स, तो यहाँ लिखेंगे हम इंटरवल और यहाँ लिखेंगे हम sine of f dash x
nature
और यहाँ हम लिखेंगे नेचर। चलिए देखते हैं भाई, नेचर देखते हैं। तो इंटरवल सबसे पहले हमारे पास कितना है भाई, जीरो से लेके पाई बाई सिक्स।
five
ओके, तो जीरो से लेके पाई बाई सिक्स है। अब जीरो से लेके pi by six, zero include है, ध्यान से देखिए जीरो क्या है, इंक्लूड है, और एफ डैश एक्स का नेचर आपको पता करना है।
include
तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ भाई एफ डैश एक्स क्या है मेरे पास, आप ध्यान से देखिए जो एफ डैश एक्स आपके पास में है वो क्या है भाई, एफ डैश एक्स निकाला है ना अपन ने, थ्री कॉस थ्री एक्स, क्या है भैया, थ्री कॉस थ्री एक्स।
three cos three
तो एफ डैश एक्स आपके पास में है थ्री cos three x okay चलिए तो x की वैल्यू क्या पुट कर सकते हैं? ज़ीरो भी पुट कर सकते हैं, ज़ीरो से पाई बाई सिक्स के बीच में भी कुछ कुछ भी पुट कर सकते हैं। तो क्यों ना ज़ीरो रख दिया जाए? आ जाओ भाई, ज़ीरो रखते हूँ। तो three into cos three into zero यानी कि कॉस ज़ीरो ही हो गया। कॉस ज़ीरो कितना होता है? वन। तो भैया ये तो अपने पास आ गया पॉजिटिव। क्या आ गया?
Positive.
तो मतलब इस इंटरवल में होगा ये क्या?
Strictly increasing.
Strictly Increasing, strictly Increasing, क्योंकि pi by six rest point है और रेस्ट पॉइंट इंक्लूड नहीं है।
Increasing. Increasing.
अगर आप इसको इंक्लूड कर दोगे तो स्ट्रिक्टली हट जाएगा। मतलब मैं एक बार और लिख देता हूँ यहाँ पे, अगर मैं पाई बाई सिक्स को क्लोज कर दूँ, अरे तो ज़ीरो रेस्ट पॉइंट थोड़ा ना है, ज़ीरो तो उन लोगों ने दे रखा है, ज़ीरो रेस्ट पॉइंट थोड़ा ना है, भले ही इंक्लूड है।
Sir ये ज़ीरो तो ज़ीरो तो इंक्लूड है। हाँ।
क्या रेस्ट पॉइंट में कहीं पर ज़ीरो आया है क्या? देखिए रेस्ट पॉइंट पे कहीं पे ज़ीरो आया क्या?
नहीं।
एक्स इक्वल टू ज़ीरो दिख रहा क्या? नहीं दिख रहा ना, तो ज़ीरो रेस्ट पॉइंट नहीं है बट इंक्लूड है। अगर मैं पाई बाई सिक्स को क्लोज कर देता तो ये पॉजिटिव होता, समझ में आया ना? और इस समय जो एफ डैश एक्स है वो क्या आ जाता? ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो, और इस समय हो जाता ये सिंपली इंक्रीजिंग। क्या हो जाता? सिंपली इंक्रीजिंग, तब ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं होता। आई बात समझ में? चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला। <clears throat> अगला है हमारे पास open interval pi by six से लेके पाई बाई टू क्लोज। बोलिए ठीक है, पाई बाई सिक्स से लेके पाई बाई टू क्लोज में हमको नेचर पता करना है। तो पाई बाई सिक्स कितने डिग्री होता है? थर्टी डिग्री, और पाई बाई टू कितना डिग्री होता है? Ninety degree.
नाइन्टी।
थर्टी डिग्री से लेके नाइन्टी डिग्री के बीच में सिक्सटी डिग्री भी तो होता है। बोलिए हाँ।
हाँ।
तो हम x equal to sixty degree पे वैल्यू चेक करते हैं। ओके, तो f dash x equal to क्या है?
हाँ।
Three cos three x, और हम चेक करने वाले हैं कितने डिग्री पर?
Three cos three x. Sixty.
सिक्सटी डिग्री पर। ओके, तो three cos three into sixty मतलब कितना हो गया?
One eighty.
वन एट्टी। कितना हो गया? वन एट्टी।
One eighty.
और कॉस वन एट्टी तो आपको याद ही होगा, कॉस वन एट्टी कितना होता है? माइनस वन। कितना होता है?
Minus one.
माइनस वन। और यदि नहीं भी याद है तो सांप दौड़ा दीजिए कॉस का। कॉस का सांप कहाँ से दौड़ता है? वन से। ओके, देखिए वन है हो गया, ये जीरो हो गया, और ये वन एट्टी पे कितना होता है? माइनस वन। कितना होता है?
Minus one.
माइनस वन। तो ये कितना आ गया भाई? माइनस थ्री। क्या आ गया ये?
Minus three.
Minus three. Okay, तो माइनस थ्री है तो नेगेटिव आ गया, इसका मतलब ये क्या होगा?
Negative.
डिक्रीजिंग। क्या होगा?
Decreasing.
डिक्रीजिंग। और साथ में देखिए ये वाला इंक्लूड है, ये क्या है?
Include है।
इंक्लूड। और पाई बाई टी आपका खुद रेस्ट पॉइंट है, इसलिए अब यहाँ पर जो फंक्शन है आपका वो होगा सिंपली डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग होगा। हाँ।
तो ये नेगेटिव तो आ रहा है और ये क्या होगा? ओनली डिक्रीजिंग। आई बात समझ में ना? तो आपसे पूछा गया है कि आपका फंक्शन कहाँ पर इंक्रीजिंग होगा और कहाँ पर डिक्रीजिंग होगा। स्ट्रिक्टली नहीं बोला गया इस क्वेश्चन में कहाँ पर इंक्रीजिंग है और कहाँ पर डिक्रीजिंग है। तो चलिए इंक्रीजिंग का आपका डोमेन क्या बनेगा? इंक्रीजिंग का डोमेन बनेगा zero to pi by six close.
Six.
ये बन गई आपकी इंक्रीजिंग की डोमेन। और डिक्रीजिंग की डोमेन आपकी क्या बन जाएगी बच्चों? डिक्रीजिंग की डोमेन बन जाएगी आपकी ओ Pi by six open से लेके पाई बाई टू क्लोज, ये किसकी डोमेन है? डिक्रीजिंग की।
डिक्रीजिंग की।
ओके, और एक डिक्रीजिंग की और डोमेन बनेगी, पाई बाई सिक्स क्लोज से लेके पाई बाई टू क्लोज भी, ये भी डिक्रीजिंग है क्योंकि ये भी रेस्ट पॉइंट है और ये भी रेस्ट पॉइंट है, और इन दोनों रेस्ट पॉइंट के बीच में फंक्शन आपका डिक्रीज हो रहा है कुछ ऐसा।
रेस्ट पॉइंट
ओके, क्योंकि ये भी रेस्ट पॉइंट था, था कि नहीं था? ये भी रेस्ट पॉइंट था, और इन दोनों के बीच में देखिए स्लोप क्या है, निगेटिव आ रहा है, यानी f dash x less than zero, और इन दोनों पॉइंट पर क्या है, equal to zero. So concept क्या बन गया, f dash x is less than और इक्वल टू जीरो। तो ये क्या है भैया, डिक्रीजिंग है।
सर इसमें तो वो नहीं था ना।
क्या
क्लोज ब्रैकेट है। पाई बाय सिक्स
पाई बाई सिक्स पे क्लोज था,
हाँ।
तो क्लोज ही तो लगाया मैंने।
नहीं। ओपन वो ऐसा वाला था ना?
हाँ, तो उन, तो उन्होंने क्या बोला है, उन्होंने इंक्रीजिंग बोला ना क्वेश्चन में।
हाँ।
अगर मैं ओपन कर दूँगा, अगर मैं close bracket zero to pi by six यदि मैं ओपन कर देता हूँ, तब ये इंक्रीजिंग है कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है?
स्ट्रिक्टली वो हाँ।
स्ट्रिक्टली है, क्योंकि ये रेस्ट पॉइंट है ना, ये थोड़ा ना है रेस्ट पॉइंट भाई, ये नहीं है क्रिटिकल पॉइंट, और ये क्रिटिकल पॉइंट है because f dash x equal to zero आपका दो पॉइंट पे आया है, आराम दो पॉइंट पे हुआ है, एक किस पे, पाई बाई सिक्स पे, और एक किस पे, पाई बाई टू पे।
हाँ। टू पे।
तो आप रेस्ट को इंक्लूड अगर कर लेंगे तो इंक्रीजिंग हो जाएगा, और रेक्स को अगर आप निकाल देंगे तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो जाएगा। आया समझ में? तो आपको क्वेश्चन में क्या पूछा गया, ध्यान से देखिए।
हाँ।
ओके, आ गया समझ में?
हाँ।
यस, तो दिस
एक एक है डाउट है हाँ।
हम्म हम्म
थर्ड में जाइए। हाँ इसमें जाइए थर्ड में। हाँ सर
हम्म
इसमें फिर और क्यों नहीं किया अपन? टू
और इसलिए नहीं किया क्योंकि हमको डोमेन क्या दी गई, जीरो से लेके पाई बाई टू।
टू
आगे तो आपको निकालते जाएँगे, खूब सारे निकलेंगे, बट आपको क्वेश्चन में केवल पाई बाई टू तक जाना है। इसलिए ट्रिग्नोमेट्री में क्वेश्चन में आपको बाउंडेड करके देगा कि इतने तक ही चलो, ऐसे तो वो जाता ही जाएगा क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री का ग्राफ कभी फिनिश नहीं होता है, है ना। जैसे कॉस का ग्राफ है या साइन का ग्राफ है, तो आपने देखा होगा साइन का ग्राफ जीरो से स्टार्ट होकर के चलते ही जाएगा, कभी खत्म नहीं होता है।
नहीं होगा। एक बार और आइए थर्ड में किसमें से? थर्ड में थर्ड इसमें क्या था कि नहीं नहीं।
यस, एन इक्वल टू जीरो।
पाई बाय हाँ अपन ने इसमें कैसे पाई बाय सिक्स और ये सब रख दिए और इसको ओपन रखें इसको क्लोज रखें।
ये तो आपको क्वेश्चन में दिया गया ना, देखिए क्वेश्चन में आपका इंटरवल देखिए जीरो से लेके पाई बाई टू, तो जीरो आपका क्लोज रहेगा मतलब डॉट करिए, पाई बाई टू आपका क्लोज रहेगा मतलब डॉट करिए, और ये जनरली हम लोग ओपन रखते हैं पाई बाई सिक्स ये वाला, उसके हिसाब से इंटरवल बनाते हैं।
हाँ। ठीक है। ठीक है।
ठीक, ओके। वो भाई इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग क्या है, स्ट्रिक्टली पूछा गया है, स्ट्रिक्टली नहीं पूछा गया, उसको देख करके तय होता है कि कैसा इंटरवल बनेगा। ओके,
यस सर
देखिए बच्चों, मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ कि जब भी आपके पास ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आए जैसे cos x equal to zero है, ओके, तो इसका जनरल सोल्यूशन निकालने के लिए आपको क्या पता है? आपको केवल यही पता है कि x equal to pi by two पे cos ज़ीरो होता है, इतना ही पता है आपको, इसके अलावा तो आपको कुछ नहीं पता। तो होता तो cos बहुत जगह जीरो है, एक जगह तो जीरो होता नहीं है, बार बार जीरो होता है।
हाँ हाँ।
तो उन सभी आंसर्स को लिखने के लिए हम जनरल सोल्यूशन लिखते हैं और वो होता है two n plus one pi by two, ये होता है।
Two n plus one pi
इसको आप इसको याद कर लीजिए, ठीक है, इसको आप याद कर लीजिए।
sir और भी तो होते हैं ना साइन
हाँ, sine x equal to zero का होता है, अगर आपको बाकी चाहिए तो sine x equal to zero का होता है x equal to n pi, x equal to n pi. Tan x equal to zero का होता है x equal to n pi. Tan x equal to zero का क्या होता है? X equal to n pi. Same होता है दोनों का, क्यों? क्योंकि टेन एक्स इक्वल टू होता है sine x upon cos x, और जब साइन एक्स जीरो होगा तभी तो टेन एक्स जीरो होगा, तो साइन एक्स जीरो किस पे होता है? X equal to n pi पे, तो टेन एक्स भी जीरो कब होगा? X equal to n pi पे। चलिए नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं।
ये।
<clears throat> ओके, अगला क्वेश्चन जो है मैं ये कहूँगा, ये जो मैं बता रहा हूँ अगला क्वेश्चन, ये जेई लेवल का क्वेश्चन है। ओके, अगला क्वेश्चन जो है ये जेई लेवल का क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन कह रहा है on R, on real number, on real number ये कह रहा है f x equals to x upon one plus mod x. Boards level में तो ये क्वेश्चन नहीं आता है, ओके, जेई लेवल में ये जो क्वेश्चन होता है आया करता है। तो चलिए आपको करके बताना है मेरे को नेक्स्ट क्लास में कि इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे, इसको मुझे करके बताइएगा।